नमस्कार, Sansar Kranti की टीम इसमें करनाल में मौजूद है और जैसा कि दर्शकों के साथ कमिटमेंट करके चलते हैं कि हर बार किसी न किसी खास कार्यक्रम में और खास शख्सियत से मुलाकात कराते रहेंगे। तो आज इसी कड़ी में हमारे साथ आस फाउंडेशन की जो डायरेक्टर है रानी कंबोज। रानी कंबोज जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है Sansar Kranti खास कार्यक्रम में।
हाँ नमस्कार सर, और संस्कार Sansar Kranti का भी बहुत बहुत धन्यवाद और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
जी। जी। जी।
हाँ जी, तो हाँ।
तो हम्म, रानी जी, जानना चाहूँगा जो आप आस फाउंडेशन को जो चलाए हुए हैं, तो क्या आपका जो संस्था जो ये कार्य कर रही है समाज के लिए, क्या मुख्य उद्देश्य लेकर के आप जो संस्था का निर्माण किया है, क्या उद- उद्देश्य जानना चाहेंगे संस्था का?
हम्म। हम्म हम्म हम्म। उद्देश्य देखिए, जनमानस, साधारण जनमानस के लिए हम काम करना चाहते हैं, क्योंकि वो उनसे ज़्यादातर प्रशासन और शासन दोनों ही अछूते रह जाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
उनकी तरफ वो थोड़ा सा जो प्रभावी लोग होते हैं वो राजनीति में चले जाते हैं और प्रभावी लोग ही प्रशासन में अपना पैर जमा लेते हैं। तो जनसाधारण, त्रस्त जनसाधारण है, उसी को सबसे ज़्यादा शासन की जरूरत है।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो वहाँ हम काम नहीं कर पा कर पा रहा था कोई भी, तो हमने वहाँ प्रयास किया काम करने का, लोग जुड़े तो फिर हमने आस फाउंडेशन बैनर तैयार किया।
हम्म हम्म। हम्म।
उन्हीं की उम्मीद जब हमसे लगी तो हमने उसके उसी का नाम रख दिया आस फाउंडेशन।
हम्म।
तो तब से आस फाउंडेशन जनमानस के लिए काम करी, छोटे छोटे मुद्दों पे काम किया, जैसे कि गटर समस्या किसी की है, पेंशन किसी को नहीं मिल रही है, लम, बड़े से बड़े समुदाय इकट्ठे हो जाते थे, उनकी हम पेंशन का कराते थे।
हम्म। बिल्कुल।
शौचालय राशि जो अ, सरकार ने मुहैया कराने का वादा किया था वो नहीं मिली, वो लड़ झगड़ के किसी तरह प्रदर्शन बार बार करके वो अवेलेबल कराई।
हम्म हम्म।
राशन नहीं मिल रहा था लोगों को, राशन कार्ड पे जो अ, अ, मतलब डिजर्व करते थे और जो नहीं करते थे वो पा रहे थे, तो उन सब की समस्याओं पे काम किया।
हम्म हम्म,
अवैध कॉलोनियों पे हमने काम किया कि किसी तरह इनको वैध करें या फिर बुनियादी ज़रूरतें इनकी पूरी हो जाएं, बाकी चलो ना भी हो, कम से कम वो नारकीय जीवन जीने से तो बच जाएं।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो इस तरह से करते करते काम तो लोगों की उम्मीदों बढ़ती चली गई और हमारा प्रचार प्रसार भी बढ़ता चला गया, काम का कार्य क्षेत्र भी बढ़ गया।
बिल्कुल।
तो फिर अब आगे आस फाउंडेशन का फिर कई शहरों में विकास हो गया।
बिल्कुल। कितने लगभग हरियाणा में यदि बात करते हैं तो कितने शहरों में कार्य कर रहे हो आपकी फाउंडेशन?
तो जैसे हम्म। हरियाणा में बहादुरगढ़ में हमारी यूनिट है, पानीपत में हमारा आस फाउंडेशन का युवा वर्ग पे काम होता है, जैसे कि उनकी पेंशन, सॉरी उनकी तो स्कॉलरशिप वगैरह का नहीं मिल पाते जिनको, वो अवेलेबल करा देते हैं।
हम्म। हम्म।
और यहाँ पे अम्बाला में हमारा बहुत अच्छा यूनिट है। एक दो शहर और हैं जिनमें पलवल में भी दीपक, मेरे हस्बैंड हैं दीपक मेहरा, वो उन्होंने बनाया है, वहाँ पे अच्छा टीम है हमारा।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो काम तो काफ़ी जगह है, लेकिन मतलब जो एक्टिव रूप से काम है बहुत खुल के सामने आ रहे हैं वो तीन शहरों में ज़्यादा है, पानीपत, अम्बाला और करनाल।
बिल्कुल।
करनाल में बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ हमारी ही रिहाइश रही हुई है, तो हम लोकली सबको जानते हैं, तो यहाँ लोग डायरेक्ट पहुँच करते हैं, डायरेक्ट हमारे पास आ जाते हैं।
हम्म हम्म। अभी आप जैसे करनाल की यदि बात करते हैं, अभी चुनावी मैदान में भी आप आने वाले हैं, तो वार्ड नंबर कितने से आप चुनाव लड़ रहे हैं और मेयर की जो तैयारी है वो भी आपकी चल रही है, तो वार्ड नंबर कितने से तैयारी कर रहे हैं आप?
हम्म, हम्म। हम्म। वार्ड नंबर 11 से मेरी तैयारी है और अच्छी तैयारी है वार्ड नंबर 11 से।
हम्म हम्म।
जैसे ही डायरेक्ट मेयर का अनाउंस हुआ कि इस बार मेयर डायरेक्ट लेंगे तो फिर मेरे ही वार्ड के सभी लोग इकट्ठे होके आगे कि मैडम अब तो मेयर का ही लड़ो, हम चाहेंगे हमारा यहाँ से का कैंडिडेट पूरे शहर का प्रतिनिधित्व करे।
हम्म। हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो और पूरे शहर से भी जहाँ जहाँ हमने काम कर रखे थे, क्योंकि आस फाउंडेशन कोई सीमित तो थी नहीं, इलेक्शन पर्पज से तो हम आए नहीं थे, हम तो सामाजिक कार्यकर्ता थे, इसलिए सारी जगह ही काम किया था, तो वो सब भी हमारे लिए प्लस हो गया।
हम्म। हम्म।
तो कहते हैं ना कि जो अच्छा बोता है वो अच्छा फिर उसको एक वृक्ष के रूप में मिलता है।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
हमने तो सिर्फ बीज बोया था, आज हमारे लिए फलदार वृक्ष तैयार हो चुके हैं, तो वही लोग हमारे लिए प्रयास कर रहे हैं इलेक्शन में।
हम्म। बिल्कुल। तो रानी जी, महिलाओं को लेकर के क्या प्लान रहेगा आपका कि महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिले? क्या आपकी आगामी योजनाएं रहेंगी आपकी तरफ से भी, जो आपके आस फाउंडेशन जो संस्था जो चला रहे हो इसकी तरफ से भी?
हम्म। हम्म। देखिए, हमारा सबसे पहले तो हमें याद रहना चाहिए कि करनाल ने कल्पना चावला को दिया है।
जी। हम्म हम्म।
करनाल जैसे शहर से कल्पना चावला निकली हैं और आज से बहुत साल पहले निकली हैं, जो अंतरिक्ष तक चली गई। तो हमें तो हमने सोचा क्या, हमने उनको फॉलो क्या किया, कुछ भी तो नहीं।
हम्म हम्म। हम्म।
हम लोग बातों में रह गए, हमने नहीं अपनी औरत को वहाँ तक पहुँचाया, अपनी लड़की को दोबारा वहाँ, वो एक निकली तो बस ख़त्म।
हम्म।
तो मेरा तो ये है कि हम हर क्षेत्र में अपनी लेडी, लड़की को, लेडी को प्रतिनिधित्व दें।
हम्म। हम्म।
हर औरत को भी मुझ में अपना प्रतिबिंब नजर आए और हर लड़की को भी।
हम्म।
ऐसा ना हो कि मैं एक लेडी प्रतिनिधित्व करती रह जाऊँ और लड़कियाँ, युवा जो कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं या फिर जो कोर्सेज कर रही हैं उनका मेरे, मेरे से कोई जुड़ाव ही ना रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो जब तक ये जो जुड़ाव ख़त्म हो जाता है ना, हम सिर्फ रिबन काटने तक रह जाते हैं, तो फिर ये तरक्की को रोक देता है।
बिल्कुल। हम्म हम्म, बिल्कुल।
वो मेरे से इंस्पायर तब होंगी जब मैं उनकी बात करूंगी, जब मैं उनको समझूंगी, तब उनको लगेगा कि हमारे मैम यहाँ हैं, हमारी मेयर यहाँ है, तो हम इससे बहुत आगे जा सकते हैं जब हमें बढ़ाने वाली आज यहाँ बैठी है।
हम्म। बिल्कुल।
और ऑब्वियसली वो मेरे से बहुत आगे जाने वाली प्रतिभा।
हम्म।